आप सभी साथियों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोग हमारे इस वीडियो की थंबनेल में देख चुके होंगे, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे एलएलबी अगर आप कर रहे हो या फिर करना चाहते हो या फिर बी एलएलबी कर रहे हो तो यह वीडियो आप लोगों के लिए रामबाण सिद्ध होगा, क्योंकि आने वाले समय में आपका एलएलबी प्रथम सेमेस्टर का एग्ज़ाम होगा तो उसमें किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। ये डाउट प्रत्येक बच्चे को होता है जब वह एलएलबी में एडमिशन लेता है और बी एलएलबी करता है। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स या पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर मिल जाएगा, तो आप हमें व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हो। अगर आपको और डाउट है एलएलबी बीए एलएलबी से संबंधित तो हमें कॉल भी कर सकते हो। चलिए दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा यूट्यूब पर ऐसे यूट्यूबर है जो बड़े बड़े हैं, अक्सर वह वीडियो बनाते हैं एलएलबी बी एलएलबी से संबंधित और आपको जानकारी देते हैं और कहने लगते हैं कि अगर आपको किसी भी प्रकार की समस्या है तो यह मेरा नंबर है, मेरे नंबर पर व्हाट्सएप पर मैसेज कर देना या मुझे कॉल कर देना। लेकिन दोस्तों, जब आप उन्हें कॉल लगाते हो जो आपको बेवकूफ़ बनाते हैं यूट्यूब पर और आपके रुपयों को लूटते हैं, जैसे ही आप उन्हें कॉल लगाते हो तो कहने लगते हैं या तो फिर आपका कॉल रिसीव नहीं करेंगे, या रिसीव करते हैं तो कहने लगते हैं दस मिनट की फ़ीस है दो हज़ार रुपये, और एक तो वो आपका कॉल ही नहीं रिसीव करेंगे, आप देख लेना लगा के। लेकिन आपका भाई ऐसा नहीं है, यह क्योंकि आप लोगों का चैनल है, हमारा नहीं है। आप लोग हमारे परिवार के हिस्सा हो। अगर आप उनके व्हाट्सएप पर मैसेज करते हो तो वहाँ से रिप्लाई आता है मेरी दो हज़ार रुपये फ़ीस है। तो आप अगर गरीब व्यक्ति हो तो उनकी दो हज़ार रुपये फ़ीस कैसे दे पाओगे? अगर सक्षम है तो आप दे सकते हो, लेकिन उनके ऊपर कोई भरोसा नहीं है जो पैसों की बात करता है पहले, क्या पता आपको जानकारी भी ना दे और आपका नंबर भी ब्लॉक कर दे। हो सकता है दोस्तों तीस चालीस पचास सौ रुपये तक मंगाना उचित है, क्योंकि यूट्यूब पर जब कोई वीडियो अपलोड करता है उसमें इंटरनेट की ज़रूरत होती है।
इसलिए आप सौ पचास रुपये सामने वाले से मंगा सकते हो, उचित है जो वही मंगाइए। अनुचित प्रकार के रुपयों की डिमांड करने लगते हैं ऐसे यूट्यूबर है यूट्यूब पर, और अपना नंबर भी देते हैं, कहते हैं कॉल लगा लो मुझे, लेकिन आपका कॉल नहीं उठाते। लेकिन दोस्तों मैं आप लोगों से वादा करता हूं, अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट की पीडीएफ, नोट्स या कोई जानकारी चाहिए, बिल्कुल फ्री में सब जानकारी उपलब्ध होगी। आप हमें बेझिझक निसंकोच होकर कॉल लगाइए। जैसे आप अपने घर के सदस्य से बात करते हो वैसे हमसे बात कीजिए, क्योंकि यह चैनल आप लोगों का है। लेकिन आप लोगों को अपने भाई के लिए एक काम करना पड़ेगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा और हमारी फेसबुक पेज है जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, और हमारे दो चैनल और है, उन्हें भी आप लाइक, शेयर और अपना सपोर्ट करें, जिससे अधिक से अधिक सब्सक्राइबर हो सके और जो हमें वीडियो बना रहे हैं उनका लाभ प्रत्येक व्यक्तियों तक पहुंच सके और ऐसे फ्रॉड लोगों से बच सके। चलिए अब हम बात करते हैं जो आज का सब्जेक्ट है L L B law of contract. इसकी हम आपको पीडीएफ उपलब्ध करा देंगे। जो इसमें क्वेश्चन पूछे गए थे उन क्वेश्चन के आंसर पीडीएफ फॉर्मेट में उपलब्ध करा देंगे। यह दिसंबर दो हज़ार तेईस और चौबीस में question paper पूछा गया था। एग्जाम में तीन घंटे का समय होता है और साठ नंबर का पेपर पूछा जाता है। पेपर देते समय एक बात ध्यान रखिएगा, पेपर में अगर कोई प्रश्न नहीं बनता है तो उसको छोड़ना नहीं है, अगर छोड़ दोगे तो नंबर नहीं मिलेगा। और एक बात और ध्यान रखिए साथियों, पेपर किसी भी यूनिवर्सिटी का हो, आपको अपना सब्जेक्ट देखना है केवल law of contact. आपको हमारे वीडियो की प्लेलिस्ट पर चले जाना है, वहाँ पर आपको बी ए एल एल बी प्रथम सेमेस्टर से लेकर दसवें सेमेस्टर और एलएलबी प्रथम सेमेस्टर से लेकर छठवें सेमेस्टर तक के तीन साल पुराने तक पेपर मिल जाएंगे। अगर आपने उन्हें तैयार कर लिया तो आपका अपना युवा अधिवक्ता साथी आप लोगों को गारंटी देता है, जितने भी प्रश्न पूछे जाएंगे उन्हीं question paper से ही पूछे जाएंगे और आपका भाई आपके साथ हमेशा खड़ा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर है, अगर आपको कोई प्रॉब्लम है तो बेझिझक निसंकोच होकर अपने भाई को कॉल करें।
इसमें दस प्रश्न पूछे गए थे, जिसमें से पांच प्रश्न आपको करने पड़ते थे। प्रत्येक प्रश्न बारह नंबर का होता है। पहला प्रश्न पूछा गया था, स्वीकृति का प्रस्ताव से वही संबंध है जो जलती हुई माचिस की तीली का बारूद की गाड़ी के साथ विवेचना कीजिए। यानी कि स्वीकृति का प्रस्ताव से वही संबंध है, यानी कि आप किसी व्यक्ति के समक्ष कोई प्रस्ताव रखते हो, वह अपनी स्वीकृति उस प्रस्ताव को लेकर देता है या नहीं, क्योंकि स्वीकृति और प्रस्ताव में वही संबंध है। जिस प्रकार एक बारूद का ढेर लगा है, यानी कि बहुत सारा बारूद रखा है, और आप जलती हुई माचिस की तीली ले जाते हो उसके पास, तो स्वाभाविक है उसमें आग लगेगी। उसी प्रकार स्वीकृति और प्रस्ताव का संबंध होता है। इस प्रश्न में पूछा गया था। आप इस प्रश्न का उत्तर अपने नॉलेज और ज्ञान के आधार पर भी लिख सकते हो। अगर आपने पढ़ा नहीं है फिर भी आपसे बन जाएगा, मैं गारंटी देता हूँ। लेकिन आपको सोच समझकर सोचना होगा किस प्रकार से कनेक्ट किया गया है इस प्रश्न को। दिमाग लगाना होगा आपको उत्तर लिखते समय, लेकिन आपसे बन जाएगा। इसके बाद दूसरा प्रश्न पूछा गया था, अवयस्क की संविदा की प्रकृति क्या है, किस सीमा तक अवयस्क उत्तरदायी है, प्रमुख वादों की सहायता से विवेचना कीजिए। अवयस्क की संविदा की प्रकृति शून्य होती है, यानी कि अवयस्क एक ऐसा व्यक्ति होता है जिसकी उम्र अभी अठारह माइनस यानी कि अठारह वर्ष पूरी नहीं हुई है। ऐसे व्यक्तियों को हम अवयस्क व्यक्ति कहते हैं और उनके द्वारा की गई संविदा शून्य होती है। इसके बारे में आपको लिखना था और जो केस लॉ है उसको भी इस प्रश्न में लिखना था। इन प्रश्नों के उत्तर की पी डी एफ हम आपको उपलब्ध करा देंगे। इसके बाद तीसरा, सहमति से आप क्या समझते हैं, सहमति कब स्वतंत्र होती है। सहमति यानी कि दो व्यक्तियों को लेकर कोई सहमति होती है, यानी कि हमने आपसे कहा मेरा एक घोड़ा है जो मैं पाँच हज़ार रुपये में बेच रहा हूँ, आप उसे देख लीजिए, बढ़िया घोड़ा है और घुड़सवार का घोड़ा है।
आपने घोड़ा देखा और अपनी स्वीकृति दे दी, यानी कि अपनी सहमति दे दी उस घोड़े को खरीदने के लिए। यह कहलाती है दोस्तों सहमति। सहमति कब स्वतंत्र होती है? सहमति स्वतंत्र होती है कि आपने किसी के भय में आकर सहमति नहीं दी है, ना ही किसी के दबाव में आकर सहमति दी है, ना ही किसी को धोखा देने के उद्देश्य से सहमति की है। यह सहमति स्वतंत्र सहमति होती है। इसके बारे में आपको लिखना था, अपने प्रश्न में यही उत्तर लिखना था जो हम आपको बता रहे हैं। नोट्स तो आपको बहुत ही सिंपल और सरल भाषा में हम उपलब्ध करा देंगे। इसके बाद चौथा, असम्यक असर को परिभाषित कीजिए। निर्णित वादों की सहायता से कपट की व्याख्या कीजिए। असम्यक असर का संविदा पर क्या प्रभाव पड़ता है। इसके बाद पांचवा, समाश्रित संविदा को परिभाषित कीजिए। असंभव घटनाओं पर आश्रित समाश्रित करार शून्य है। समाश्रित संविदा ऐसी संविदा होती है जो एक घटना के घटित ना होने पर दूसरी घटना पर घटित होती है, हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती है। ऐसी घटनाएं समाश्रित संविदा होती है, यानी कि असंभव घटनाएं, यानी कि हम आपसे कोई संविदा यानी कि कॉन्टैक्ट करते हैं, कल बारिश होगी, ऐसा भी हो सकता है कल बारिश हो और नहीं भी हो। यह असंभव घटनाएं होती हैं, एक दूसरे पर आश्रित घटनाएं होती हैं, इसलिए यह घटनाएं शून्य मानी जाती हैं कॉन्टैक्ट में। इसके बाद छठवां प्रश्न पूछा गया, संविदा भंग के विरुद्ध किसी पीड़ित पक्षकार को उपलब्ध उपचारों की समीक्षा कीजिए। यानी कि आप कांटेक्ट करते हो और उस कांटेक्ट को भंग कर देते हो बीच में, तो उस दूसरे व्यक्ति को कांटेक्ट भंग होने से जो क्षति होती है तो उसे कौन कौन से उपचार न्यायालय द्वारा उपलब्ध है, इसके बारे में लिखना था। सातवां, संविदा कल्प की विस्तृत विवेचना कीजिए। असंभव घटनाओं पर आश्रित समाश्रित करार शून्य है, समझाइए। इसके बाद आठवां, संविदा भंग के विरुद्ध किसी पीड़ित पक्षकार को उपलब्ध उपचारों की समीक्षा कीजिए। यानी कि इसमें आपको लिखना था जो पीड़ित पक्षकार है जिसकी संविदा भंग हो चुकी है उनके उपचार कौन कौन से है, इसमें लिखना था। इसके बाद नौवां प्रश्न पूछा गया, यह प्रश्न पूछा गया था एस आर ए से भी दो प्रश्न लगभग पूछे जाते हैं। विशिष्ट अनुतोष अधिनियम उन्नीस सौ तिरसठ की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। इसके बाद दसवां प्रश्न पूछा गया, घोषणात्मक डिक्री से आप क्या समझते हैं? परिस्थितिकी या अधिकार की घोषणा के बारे में न्यायालय के विवेकाधिकार का वर्णन कीजिए। आप लोगों ने देखा एलएलबी प्रथम सेमेस्टर contract law और बीए एलएलबी प्रथम सेमेस्टर contract law में यही दस प्रश्न पूछे गए थे। अगर आप लोगों ने इन प्रश्नों को तैयार कर लिया तो मैं गारंटी देता हूँ कम से कम तीन या चार प्रश्न तो इसी पेपर से ही पूछे जाएंगे, क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट है जो आपके सेकंड सेमेस्टर में भी सब्जेक्ट होगा, क्योंकि दो पार्ट में डिवाइड है संविदा विधि, फर्स्ट और सेकंड। दोस्तों एक बार फिर आपका अपना भाई आप सभी लोगों से विनती करता है, अगर आपको कोई हेल्प चाहिए या Notes Pdf चाहिए तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा नंबर दिया गया है, तो आप हमें मैसेज करें। और हमारा एक फेसबुक पेज है और दो चैनल और है जिन्हें आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।